हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम इस रिएक्शन की सीरीज़ के थर्ड वीडियो में या थर्ड लेक्चर में हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो आज हम डिस्कस करेंगे, वो है Wurtz reaction, Sandmeyer, Reimer Tiemann, carbylamine, इस टाइप की चार या पांच रिएक्शन डिस्कस करेंगे। फर्स्ट जो रिएक्शन है वो है वुर्ट्ज़ रिएक्शन। वुर्ट्ज़ में क्या होता है, सिंपल वे में हम समझते हैं। एल्किल हैलाइड आर एक्स होता है, आर एक्स की रिएक्शन होती है सोडियम मेटल के साथ। हमारे पास आर एक्स के टू मॉलिक्यूल रहेंगे। Alkyl halide react with sodium metal in the presence of dry ether. Dry ether की प्रेजेंस में क्या होता है, एल्किल हैलाइड की रिएक्शन सोडियम मेटल से होती है। यहां से two N A and two C L या two N A and two X, two N X बाहर हो जाएगा और आर और R alkyl and alkyl group attach हो जाएंगे। Higher alkane is form and two N X. This reaction is called Wurtz reaction. हम एग्जाम्पल लेते हैं इसका। अगर हम आर के प्लेस पर सी एच थ्री ले लें, we can write C H three B R plus twice N A plus C H three B R, C H three B R plus two N A plus C H three B R. तो क्या होगा, two N A two B R, twice N A B R बाहर हो जाएगा। एरो पर हम राइट करेंगे ड्राई ईथर, तो ड्राई ईथर की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। क्या होगा, C H three C H three plus twice N A B R is formed. अब ये रिएक्शन आता है, what happened when methyl bromide is react with sodium metal in the presence of dry ether, then ethane is formed. This reaction is called Wurtz reaction. इस रिएक्शन की एक फंडा है कि जो भी हम एल्किल हैलाइड लेंगे उसमें जितने नंबर ऑफ कार्बन एटम है उसके double, just double carbon atom किसमें होंगे, एल्केन में। मतलब अगर हमको एट कार्बन का एल्केन चाहिए तो फोर कार्बन वाला एल्किल हैलाइड लेना पड़ेगा, थ्री वाला, सिक्स वाला चाहिए तो थ्री वाला लेना पड़ेगा।
अगर टू वाला चाहिए तो वन वाला एल्किल हैलाइड, वन कार्बन एटम वाला एल्किल हैलाइड लेना पड़ेगा। पर अगर मुझे वन कार्बन एटम वाला एल्केन चाहिए तो मुझे हाफ कार्बन चाहिए और हाफ कार्बन का एग्जिस्टेंस होता नहीं है। इस कारण हम ये बोल सकते हैं कि इस रिएक्शन के थ्रू हम मेथेन का निर्माण नहीं कर सकते, मेथेन जो है उसका फॉर्मेशन नहीं कर सकते। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वुर्ट्ज रिएक्शन के थ्रू किसका फॉर्मेशन नहीं होता, तो मेथेन का फॉर्मेशन नहीं होता। रिएक्शन हम पढ़ते हैं, when alkyl halide is heated with sodium metal in the presence of dry ether, then higher alkane, higher alkane क्यों बोला, कार्बन का नंबर इंक्रीज हो जाता है। This reaction is known as Wurtz reaction. Next reaction लेते हैं, सैंडमेयर रिएक्शन। सैंडमेयर रिएक्शन भी एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो आती रहती है एग्जाम में। समझते हैं क्या है सैंडमेयर रिएक्शन। हम लेते हैं बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। यह है बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, आप जानते हैं, अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था। इसकी रिएक्शन होती है H B R R H C L के साथ। एच बी आर भी यूज कर सकते हैं, एच सी एल भी यूज कर सकते हैं। In the presence of C U B R R C U C L, cuprous salt की प्रेजेंस में बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड की रिएक्शन होती है एच बी आर और एच सी एल के थ्रू। देखो क्या होगा, यहां से हम समझते हैं, थोड़ी सी ध्यान देंगे तो बहुत आसान सी रिएक्शन। एच सी एल क्या बाहर आ जाएगा, एच सी एल। यहां से ये नाइट्रोजन एटम, नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल अलग हो जाएगा, एटम बोल रहा था मैं, एन टू। अब जो रिमेनिंग है वो बेंजीन रिंग है और ये एजो की प्लेस पर कौन आ जाएगा, हेलोजन एटम। तो यहाँ बेंजीन रिंग पर हेलोजन एटम आ जाएगा, हेलोजन आ जाएगा, ब्रोमोबेंजीन इज फॉर्म्ड, तो ब्रोमोबेंजीन फॉर्म होगा। यहीं पर अगर हम सेम एच सी एल लेंगे और यहां आएगा सी यू सी एल, कुछ नहीं होगा, एच और सी एल यहां से चले जाएगा, ये एन टू बाहर हो जाएगा और एन टू के प्लेस पर क्या आ जाएगा, C L, chlorobenzene is form. तो अगर क्लोरोबेंजीन चाहिए हमको तो हम एच सी एल से रिएक्ट कराएंगे, ब्रोमोबेंजीन चाहिए तो एच बी आर से रिएक्ट कराएंगे। This reaction is called Sandmeyer reaction. On heating diazonium salt, it is called also called diazonium salt with cuprous halide, cuprous halide and corresponding acid. Cuprous halide अगर CuBr है तो HBr, CuCl है तो HCl. So it is called corresponding acid. Diazo group, ये है डायजो ग्रुप। डायजो ग्रुप किससे रिप्लेस हो रहा है, हेलोजन से, by halogen atom and haloarene is form. ये हेलोएरिन है, ब्रोमोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन, दोनों को अगर एक साथ बोले तो haloarene is form. This reaction is called Sandmeyer reaction.
Next, Hunsdiecker reaction. It is also an important reaction of chemistry, Hunsdiecker. देखिए, अब जानते हैं R C O O H जो है उसको हम बोलते हैं acid. R C O O H, it is a acid. जब एसिड की रिएक्शन किसी बेस से होती है तो एसिड और बेस क्या फॉर्म करते हैं सर? वाटर और सॉल्ट। तो यहाँ पर H और OH वाटर मॉलिक्यूल बाहर हो जाएगा, इस H के प्लेस पर Ag आ जाएगा, H के प्लेस पर क्या आ जाएगा? Ag। ये है सॉल्ट। क्या है? सॉल्ट। कौन सा सॉल्ट है? Silver salt. It is called silver salt. किसका सॉल्ट है? कार्बोक्सिलिक एसिड का। सो इसका नाम होगा silver salt of carboxylic acid. R C O O A G is called silver salt of carboxylic acid. Silver salt of carboxylic acid is treated with chlorine और ब्रोमीन। क्लोरीन यूज कर सकते, ब्रोमीन यूज कर सकते, in the presence of carbon tetrachloride. Carbon tetrachloride is a solvent. जैसे हमारे पास NaCl को डिसॉल्व करने के लिए वाटर सॉल्वेंट है, वैसे CCl4 जो है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट होता है। Then what, then what, यहाँ से CO2 बाहर, यहाँ से AgBr बाहर, one Ag one Br AgBr, CO2 बाहर, R के साथ आ जाएगा bromine. Halo alkane is form, RBr plus CO2 plus AgBr। Same reaction अगर हम R के प्लेस पर CH3 ले लें, COOAg ले लें, it is called silver acetate. Silver acetate is react with chlorine in the presence of CCl4, carbon tetrachloride. What happened? CO2 बाहर, AgCl, R के साथ Cl, तो methyl chloride is formed, plus CO2 और प्लस AgCl। सर ये एरो ऊपर नीचे क्या बना दिया? CO2 जो है वो गैस है तो स्केप कर जाएगी ऊपर, AgBr precipitation है तो डिपॉजिट हो जाएगा नीचे, PPT है ये। So in this reaction alkyl halide जो बनता है वो प्योर फॉर्म में हमको मिल जाएगा। तो हुंसडीकर जो रिएक्शन है ये प्योर एल्किल हैलाइड फॉर्मेशन की एक मेथड है। तो प्योर एल्किल हैलाइड फॉर्म करने के लिए किसका यूज किया जाता है? हुंसडीकर मेथड का। When silver salt of fatty acid, ये है silver salt of fatty acid is heated with chlorine or bromine, chlorine or bromine, haloalkane are formed. Haloalkane है ये दोनों। This reaction is called Hunsdiecker reaction.
नेक्स्ट रिएक्शन लेते हैं, कार्बिल अमाइन रिएक्शन। ये कार्बिल अमाइन मैंने आपको एक बार पहले भी वीडियो अलग से बनाकर बताया है, समझते हैं। Primary amine R N H two, primary amine जो है R N H two, primary amine की रिएक्शन हम देखेंगे आर एन एच टू की। R N H two is react with chloroform C H C L three and alcoholic K O H, alcoholic K O H. तो प्राइमरी एमीन की अभिक्रिया क्लोरोफॉर्म और एल्कोहलिक के ओ एच के साथ होगी। यहाँ से तीन के और तीन C L, three K three C L, thrice K C L, बेटा two and one, three H and thrice O H. तो क्या बाहर हो जाएगा सर? थ्री तो के सी एल प्लस थ्री तो एच टू ओ, अच्छी बात है। रिमेनिंग क्या है sir? R N C, R N C alkyl isocyanide, एक पंजेंट स्मेल वाला सब्सटेंस बनता है एल्किल आइसोसाइनाइड इस form. This reaction is called carbyl amine reaction. ये जो आर सी एन है, आर एन सी है, इसको कहा जाता है carbyl amine. So reaction is also called carbyl amine reaction. R की प्लेस पर अगर हम सी एच थ्री राइट करें तो C H three N H two आ जाएगा, बाकी तो यही आएगा chloroform C H C L three plus thrice K O H, यहाँ से क्या तीन के तीन C L, thrice K C L बार, ये two H three H three H three O H, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आ जाएगा thrice K C L plus thrice H two O, और यहाँ आ जाएगा हमारा C H three N C, methyl isocyanide is form, मिक कहा जाता है, मेथिल आइसोसाइनाइड इज फॉर्म। एक रिएक्शन और मुझे लिखना है तो मैं थोड़ा सा जगह की कमी है इसलिए ऊपर लिख देता हूँ, ओके, यहाँ लिख देता हूँ। अगर हम C six H five N H two ले ले, एनिलीन ले, और उसकी रिएक्शन हम किसके थ्रू कराए, क्लोरोफॉर्म से और एल्कोहलिक के ओ एच से। फिर से वही होगा three K three C L thrice K C L, two H three H three O H, तो आ जाएगा thrice H two O thrice K C L. जो रिमेनिंग है वो है सी सिक्स एच फाइव, देखो जरा, N C, phenyl isocyanide is form. This reaction is called carbyl amine reaction. तो ये भी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट आईएमपी रिएक्शन है। On heating chloroform with primary amine such like aniline and alcoholic potash, KOH को पोटास कहा जाता है, a very pungent smelling substance isocyanide is formed. So this reaction is called carbyl amine reaction. इस रिएक्शन को हम आइसोसाइनाइड टेस्ट भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसके थ्रू हम प्राइमरी एमीन का टेस्ट कर सकते हैं और क्लोरोफॉर्म का भी टेस्ट कर सकते हैं, तो दोनों को हम टेस्ट कर सकते हैं, इसलिए इसको आइसोसाइनाइड टेस्ट भी कहा जाता है।
और अब हम लास्ट रिएक्शन डिस्कस करेंगे, रीमर टीमैन, जो कि इंपॉर्टेंट है 2023 के लिए, और रिएक्शन आएगी एग्जाम में। समझते हैं। फिनॉल लेंगे, phenol benzene ring, benzene ring पर OH phenol react with chloroform CHCl3 and alcoholic KOH। ध्यान दीजिए, जब फिनॉल की क्रिया क्लोरोफॉर्म एल्कोहलिक KOH से होती है, phenol is treated with chloroform and alcoholic KOH, बेटा थ्री के थ्री सी एल, ये तो आपको पता ही है, थ्राइस के सी एल। अब ये जो OH होता है ये आर्थोपेरा डायरेक्टेड होता है। क्या मीनिंग है? ये OH जिस कार्बन पर अटैच है उसके जस्ट बाद वाला कार्बन आर्थो होता है, ये मेटा होता है और ये पेरा होता है। ये आर्थो मेटा पेरा, ये अब डिसाइड करेगा कि नया ग्रुप कहाँ अटैच होगा। तो इसने कहा कि या तो आर्थो पर होगा या पेरा पर। अभी हम एक रिएक्शन देखते हैं आर्थो के। यहाँ से H, H यहाँ से, एक हाइड्रोजन यहाँ से और एक हाइड्रोजन यहाँ से, two H and two O H, three O H है लेकिन टू ओ एच रिएक्ट करेंगे, टू एच टू ओ एच। एक तो पहले मैं जो राइट कर देता हूँ जो बन गया three K C L, yes, two H two O H twice H two O, very good. अब ये बेंजीन रिंग है, इस रिंग पर यहाँ पर ओ एच है, यहाँ से हाइड्रोजन रिलीज हुआ, ये वैलेंसी फ्री है, इस पर कौन आएगा? कार्बन, और यहाँ पर एक ओ एच बचा है, कार्बन और ओ एच मिलकर ये ग्रुप बना लेते हैं एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप। तो कार्बन और हाइड्रोजन ओ एच सी एच ओ बन जाएगा और वो क्या करेगा बेटा, फिर आर्थो पोजीशन पर अटैच हो जाएगा। तो इस टाइप का एक सब्सट्रेट बनता है। बेंजीन के साथ अगर एल्डिहाइड आ जाए then it is called benzaldehyde. ये अब मेन फंक्शनल ग्रुप बन गया, ये हो गया आर्थो पोजीशन पर ओ एच, आर्थो पर ओ एच है तो उसको बोलेंगे हम ortho hydroxy benzaldehyde is form. It is also called salicylaldehyde. क्या बोलेंगे हम? When phenol is treated with chloroform and alcoholic KOH, then ortho hydroxy benzaldehyde is form. This reaction is called Reimer Tiemann reaction. Ortho hydroxy benzaldehyde और सैलिसाल्डिहाइड इज फॉर्म। इसमें आर्थो एंड पेरा भी लिखा है, तो हाँ हो सकता है कि हम हाइड्रोजन यहाँ से ले पेरा से, पेरा से लेंगे तो सी एच ओ जो है वो कहाँ पर आएगा, पेरा पोजीशन पर। अगर ये सी एच ओ पेरा पर आया तो ये मेन हो जाएगा सी एच ओ और उसकी आर्थो सॉरी उसकी पेरा पर ओ एच हो जाएगा, then it is called para hydroxy benzaldehyde is form. तो मैं इसको एक बार लास्ट टाइम रिपीट करता हूँ क्लियर करके।
बेंजल्डिहाइड फॉर्म होगा, लेकिन रिएक्शन स्टार्ट होती है फिनॉल से। फिनॉल रिएक्ट करता है क्लोरोफॉर्म से, किससे? Chloroform, C H C L three thrice K O H, बताया तीन के तीन सी एल बाहर, यहाँ से एच, एच यहाँ से two H two O H twice H two O बाहर। अब बेंजीन रिंग से जहाँ से एच गया है उस प्लेस पर कौन आ जाएगा, एक ओ एच और एक कार्बन, मतलब सी एच ओ, और प्लस में आ जाएगा थ्राइस के सी एल और thrice H two O. Ortho hydroxy benzaldehyde और salicylaldehyde is form. This reaction is called Reimer Tiemann reaction. Thank you. आज का हमारा ये सेशन कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा है तो हमें लाइक कीजिए और लाइक बटन को प्रेस करके हमें बताइए। आपके पास अगर कोई डाउट है, कोई रिएक्शन है जो आपको नहीं समझ में आ रही है, तो कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट डालिए, हम उसका सॉल्यूशन लेकर जल्द हाजिर होंगे। Thank you.